आज के समय में किसी भी ओफिस, पार्टी, कॉर्परेट सेक्टर या रेगुलर इस्तेमाल में लोग मिनरल ड्रिंकिंग वाटर ही इस्तेमाल करना चाहते हैं कारण है बढ़ता हुआ वाटर पिल्यूशन और बीमारियां ये प्राब्लम्स नॉर्मल बोरिंग और सप्लाई के पानी से दूर नहीं हो सकती इसलिए आजकल ज्यादा तर लोग मिनरल वाटर खरीद कर पानी पीना ज्यादा बहतर समझते हैं मार्किट में रेगलर डिमांड में रहने से सभी छोटी बड़ी शॉप्स पर पैक्ट ड्रिंकिंग वाटर सभी साइज में आसानी से मिल जाता है पैक्ट मिनरल ड्रिंकिंग वाटर बिजनस हर साल 23-25 प्रतिशत की ग्रोथ से बढ़ रहा है ऐसे में मिनरल वाटर बिजनस करके अच्छा मुनाफ़ा कमाया जा सकता है हेल्थ कॉंशिस आइटम में ये एक प्रोफिटेबल बिजनस आप्शन है आईए जानते हैं पूरी तरह से आटोमेटिक मिनरल वाटर बिजनस किस तरह से किया जाता है और ये प्लान किस तरह चलता है अगर बात करें raw material की तो mineral water plant business में पानी ही raw material के रूप में उपियोग किया जाता है Machinery Mineral water plant में यूज होने वाली machinery Raw water pump, dual media filter, carbon filter, anti-scalant dosing system, micron cartridge filter, pre-treatment, high pressure pump, reverse osmosis system RO, water storage tank 3000 liter, transfer pump, micron cartridge filter, post-treatment, UV system, ozone system, और ozone storage tank 3000 liter recirculation line जैसी machines की जरूरत पढ़ती है Process Process की बात करें तो pure drinking water बनाने के लिए बोर्वेल से पानी स्टोर किया जाता है फिर raw water में chlorination यानि की पानी में chlorine की dosing 2-3 ppm करते हैं जिससे पानी में present microorganism समाप्त हो जाएं Chlorination के बाद पानी को sand filter में store करके पानी से sand और impurities filter कर ले जाती है अब sand filter water carbon filter में store किया जाता है Carbon filtering एक ऐसी filtering technique है जिसमें chemical absorption का यूज करके Contaminants और impurities को हटाने के लिए activated carbon का उपयोग होता है Carbon के सभी granules या particle पर एक बड़ा pore structure होता है जिससे contaminants और impurities filter मीडिया के अंदर activated sites से ज्यादा से ज्यादा दूर हो सके इसके बाद high pressure के through membrane में जाता है Membrane की pore size 0.0001 micron की है ये पानी से chemical discard करने का last process है इसके बाद processed पानी का sample लेकर इसका micron lab टेस्ट होता है टेस्ट में निर्धारित मानकों के द्वारा sample के match होने पर carbon filtered पानी pre-made storage tank में आता है और इसके बाद पानी product water tank में जाता है इसके बीच में ही पानी पर ultra violet purifier से UV light और polishing filter का use किया जाता है जिससे बची हुई impurities पानी से निकल जाएं अब final product water tank में store पानी का ozonation करते हैं ozonation एक water treatment process है जो micro organisms को नश्ट कर देती है पूरी तरह से filtered और pure water अफ filler room में आता है यहां सबसे पहले bottles की धुलाई होती है धुलाई के बाद bottles की automatic water filling की जाती है water filling के साथ साथ ही bottles की automatic capping भी होती रहती है capping के बाद bottles printing और packing process से गुजर कर dispatch होने के लिए तैयार हैं hygiene maintenance के लिए यहां सभी process machinery के through होते है यहां तक की bottles की packing भी पूरी तरह से hygienic तरीके से ही की जाती है इस business में सबसे ज्यादा importance पानी की साफ सफाई और पानी के सभी levels को maintain करने पर दिया जाता है जिसके लिए यहां micron lab है जहां अलग-अलग तरह के bacteria की testing होती है इस business में पानी को process करने से पहले पानी का sample लेकर उसका pH value test pH meter से किया जाता है और चेक किया जाता है कि पानी का pH साथ हो अब बात करें cleaning process की तो यहां 4 hourly, daily, weekly और monthly cleaning होती है Pure filtered mineral water इस business का one and only product है जिसे pack करने के लिए transparent bottles और containers की जरूरत होती है आप चाहें तो bottles market से बनी-बनाई खरीच सकते हैं या फिर आप खुद भी इन bottles की manufacturing कर सकते हैं जो की आप के लिए financially beneficial साबित होगा इन bottles को बनाने के लिए injection molten pet pre-form का use किया जाता है और ये process दो steps में पूरा होता है पहले step में injection molten pet pre-form को automated machine के थूँ pre-heat किया जाता है pre-heating के बाद इन pet pre-forms को pet stretch blow forming machine के थूँ bottles के shape में blow कर लिया जाता है अब ये bottles water filling के लिए ready है अब अगर बात करें mineral water plant में basic utilities की तो वैसे तो ये आपके business skills पर depend करेगा जैसे की ये medium scale का plant खरीबन 4000 square feet से 6000 square feet में बना हुआ है और इसके civil work में आप अपने budget के according, shade या RCC की छट दोनों civil work करा सकते हैं किसी भी business में manpower बहुत ज्यादा जरूरी होती है इस plant के लिए सभी workers, operators और lab technicians को मिला कर लगभग 15 से 20 manpower की जरूरत होती है साथी आप कुछ workers daily basis पर भी रख सकते हैं mineral water plant शलाने में electricity की major utility होती है जिसके लिए खरीबन 1500 kilowatt का एक commercial electricity connection लेना होता है क्योंकि ये water plant है, इसलिए आपको borville connection तो कराना ही होगा ताकि पानी की कोई problem कभी न हो ये सारे arrangements करने के बाद इस plant में लगभग एक महीने में 10,000 cartons का production किया जा सकता है production के बाद manufactured product की delivery के लिए transport की भी जरूरत होती है जिसके लिए आप 3-wheeler या 4-wheeler का use delivery order के हिसाब से कर सकते हैं water plant शुरू करने के लिए कुछ आवश्यक license प्राप्त करने होंगे license भी प्राप्त करना जरूरी है आपके पास mineral water plant business जैसे और भी बहुत से business ideas जरूर होंगे but ideas are easy, implementation is hard जिसके लिए IID समधान आपके ideas को आसानी से implement करने में आपकी पूरी मदद करता है तो क्या आप भी एक successful entrepreneur नहीं बनना चाहते Institute for Industrial Development से जुड़ने के लिए आप दिये गए links और numbers के थूरू हमें follow कर सकते हैं ऐसी ही और business videos के notification के लिए हमारे channel यानि की entrepreneur India TV channel को subscribe करिए और bell icon को press करिए ताकि हमारी new updated videos के notification आपके पास तुरंद पहुँचे Thank you and think like an entrepreneur कर दो कर दो कर दोर दो